हेलो, sunnice news देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ सलोनी सरीन। आज यानी 24 अक्टूबर को भारत और पाकिस्तान के बीच खेले जाने वाले हाई वोल्टेज मुकाबले के लिए पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने अपने 12 खिलाड़ियों के नाम का ऐलान कर दिया है। भाई पाकिस्तान टीम ने अपने 12 खिलाड़ियों में बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, फखर जमान, मोहम्मद हफीज, शोएब मलिक, आसिफ अली, हैदर अली, इमाद वसीम, शादाब खान, हसन अली, शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ को जगह दी है। टीम ने पूर्व कप्तान सरफराज अहमद को अंतिम 12 में शामिल नहीं किया है। टी-20 वर्ल्ड कप के लिए सरफराज को पहले पाकिस्तान की टीम में जगह भी नहीं मिली थी, लेकिन बाद में उनको 15 सदस्यीय टीम में शामिल किया गया था। सरफराज टीम के बड़े खिलाड़ियों में से एक हैं। ऐसे में इस मैच में पाक टीम को मैदान पर उनके अनुभव की कमी खल सकती है। लेकिन भारत और पाकिस्तान मैच की सबसे खास बात यह है कि भाई इस मुकाबले से शोएब मलिक की टीम में वापसी हो रही है। मलिक ने पाकिस्तान टीम के लिए आखिरी मुकाबला लगभग एक साल पहले खेला था। 2007 से लेकर अब तक शोएब ने 5 टी-20 वर्ल्ड कप खेले हैं। साथ ही उनके पास 22 साल का अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट अनुभव भी है। टी-20 वर्ल्ड कप के 28 मुकाबलों में मलिक ने 32 की औसत से 546 रन बनाए हैं। भाई पाकिस्तान की टीम वर्ल्ड कप में भारत को कभी नहीं हरा पाई। दोनों टीम टी-20 वर्ल्ड कप में 5 बार आमने-सामने आई। इन सभी में भारत ने पाकिस्तान को हराया। इस बार भी कोहली की टोली जीत के साथ मैदान में उतरने के लिए पूरी तैयारी से आएगी। टी-20 के अलावा वनडे वर्ल्ड कप में भी टीम इंडिया का पाकिस्तान के खिलाफ शत प्रतिशत रिकॉर्ड रहा है। साल उन्नीस सौ बयानवे से लेकर साल 2019 तक दोनों टीमों के बीच 50-50 ओवर वर्ल्ड कप के कुल 7 मुकाबले खेले गए और सभी में भारतीय टीम ने जीत दर्ज की है। भाई आज का मुकाबला तो देखना बनता है, क्योंकि भाई 5 साल बाद भारत और पाकिस्तान एक बार फिर से मैदान में आमने-सामने आएंगे। तो भाई देखना ये होगा कि आज का मुकाबला कौन जीतता है। लेकिन आप कहीं मत जाइएगा, क्योंकि मैं आपके सामने लेकर आऊंगी भारत और पाकिस्तान मुकाबले से पहले एक लाइव, जिसमें मैं आपको पल पल की अपडेट दूंगी, प्रेडिक्शन बताऊंगी और साथ ही साथ ये भी बताऊंगी कि भारत और पाकिस्तान में कौन सी टीम का पल्ला इस बार भारी रहा है। तब तक के लिए आप जुड़े रहे मेरे साथ और देखते रहिए sunnice news. साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करें और लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।